आखिर क्या हुआ जब अचानक से जमीन फाड़कर बाहर निकले भगवान नरसिंह? जी हाँ दोस्तों, यह घटना अयोध्या नगरी की है, जहां कल रात को यह सब हुआ जिसे देखकर सीएम योगी आदित्यनाथ और पीएम नरेंद्र मोदी भी देखकर चौंक गए। तो आखिर ऐसा क्या हुआ कल रात अयोध्या नगरी में जो स्वयं नारायण अवतार भगवान नरसिंह को अयोध्या में प्रकट होना पड़ा? दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि 22 जनवरी को अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन किया गया और उसी दिन दोपहर के समय प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा भी की गई थी। साथ ही संपूर्ण भारत में ही खुशी का माहौल था, क्योंकि पूरे 500 वर्षों के बाद प्रभु श्री राम का आगमन एक बार फिर से अयोध्या नगरी में हो रहा था, जिसमें बहुत से राजनीति दल इस खुशी के माहौल में शामिल नहीं थी। प्राण प्रतिष्ठा के बाद मंदिर के द्वार सभी भक्तों के लिए खोल दिए गए और भक्तों का एक सैलाब अयोध्या में उमड़ गया। लेकिन ऐसी भक्ति के बीच भी अनेकों घटनाएं अयोध्या में हुई है, जो कि हर इंसान को सोचने पर मजबूर कर रही है कि अयोध्या में यह सब हो क्या रहा है। लेकिन रात की घटना बहुत ज्यादा ताज्जुब की है, क्योंकि आज तक विश्व में कभी ऐसा हुआ था। तो ऐसी क्या गलती राम भक्तों से हुई कि स्वयं नारायण अवतार नरसिंह को अयोध्या में प्रकट होना पड़ा, और क्या है इन सब के पीछे की पूरी घटना? दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाने से पहले अगर आप भी पक्के सनातनी हिंदू भाई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। दोस्तों, कश्यप नामक आशी एवं उनकी पत्नी दिति को दो पुत्र हुए, जिनमें से एक का नाम हर हिरण्याक्ष तथा दूसरे का हिरण्यकश्यप था। हिरण्याक्ष को भगवान विष्णु ने पृथ्वी की रक्षा हेतु वराह रूप धरकर मार दिया था। अपने भाई की मृत्यु से दुखी और क्रोधित हिरण्यकश्यप ने भाई की मृत्यु का प्रतिशोध लेने के लिए अजय होने का संकल्प किया। सहस्रों वर्षों तक उसने कठोर तप किया। उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उसे अजय होने का वरदान दिया। वरदान प्राप्त करके उसने स्वर्ग पर अधिकार कर लिया, लोकपालों को मारकर भगा दिया और स्वतः संपूर्ण लोकों का अधिपति हो गया। देवता निरुपाय हो गए थे। वे असुर हिरण्यकश्यप को किसी प्रकार से पराजित नहीं कर सकते थे। ब्रह्मा जी की हिरण्यकश्यप कठोर तपस्या करता है। उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी वरदान देते हैं कि उसे न कोई घर में मार सके, ना बाहर, ना अस्त्र से और न शस्त्र से, न दिन में मदेरणा, रात में मनुष्य से मरीना, पशुओं से, न आकाश में न पृथ्वी में। इस वरदान के बाद हिरण्यकश्यप ने प्रभु भक्तों पर अत्याचार करना शुरू कर दिया। लेकिन भक्त प्रहलाद के जन्म के बाद हिरण्यकश्यप उसकी भक्ति से भाई गीत हो जाता है, उसे मृत्युलोक पहुंचाने के लिए प्रयास करता है।
इसके बाद भगवान विष्णु भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए नरसिंह अवतार लेते हैं और हिरण्यकश्यप का वध कर देते हैं। भगवान नरसिंह में वे सभी लक्षण थे जो हिरण्यकश्यप के मृत्यु के वरदान को संतुष्ट करते थे। भगवान नरसिंह द्वारा हिरण्यकश्यप का नाश हुआ, किंतु एक और समस्या खड़ी हो गई। भगवान नरसिंह इतने क्रोध में थे कि लगता था जैसे वे प्रत्येक प्राणी का सहार कर देंगे, यहाँ तक कि स्वयं प्रहलाद भी उनके क्रोध को शांत करने में विफल रहा। सभी देवता भयभीत हो भगवान ब्रह्मा की शरण में गए। परमपिता ब्रह्मा उन्हें लेकर भगवान विष्णु के पास गया और उन से प्रार्थना की कि वे अपने अवतार के क्रोध को शांत कर लें, किंतु भगवान विष्णु ने ऐसा करने में अपनी असमर्थता जताई। भगवान विष्णु ने सबको भगवान शंकर के पास चलने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि चूंकि भगवान शंकर उनके आराध्य हैं, इसलिए केवल वही नरसिंह के क्रोध को शांत कर सकते हैं। और कोई उपाय न देखकर सभी भगवान शंकर के पास पहुंचे। देवताओं के साथ स्वयं परमपिता ब्रह्मा और भगवान विष्णु के आग्रह पर भगवान शिव नरसिंह का क्रोध शांत करने के लिए उनके समक्ष पहुंचे, किंतु उस समय तक भगवान नरसिंह का क्रोध सारी सीमाओं को पार कर गया था। साक्षात भगवान शंकर को सामने देखकर भी उनका क्रोध शांत नहीं हुआ, बल्कि वे स्वयं भगवान शंकर पर आक्रमण करने दौड़े। उसी समय भगवान शंकर ने एक विकराल ऋषभ का रूप धारण किया और भगवान नरसिंह को अपनी पूंछ में लपेटकर खींचकर पाताल में ले गए। काफी देर तक भगवान शंकर ने भगवान नरसिंह को वैसे ही अपने पूंछ में जकड़कर रखा। अपनी सारी शक्तियों और प्रयासों के बाद भी भगवान नरसिंह उनकी पकड़ से छूटने में सफल नहीं हो पाए। अंत में शक्तिहीन होकर उन्होंने ऋषभ रूप में भगवान शंकर को पहचाना और तब उनका क्रोध शांत हुआ। इसे देखकर भगवान ब्रह्मा और भगवान विष्णु के आग्रह पर ऋषभ रूपी भगवान शंकर ने उन्हें मुक्त कर दिया। इस प्रकार देवताओं और प्रहलाद के साथ साथ सभी पात्रों को दो महान अवतारों के दर्शन हुए। दोस्तों, उत्तराखंड के जोशी मठ में भगवान विष्णु का एक अन्य प्राचीन मंदिर स्थित है, जिसे नरसिंह मंदिर के नाम से जाना जाता है। यहाँ भगवान विष्णु के अन्य अवतार भगवान नरसिंह की पूजा की जाती है। इस अवतार में भगवान विष्णु आधे मानव और आधे सिंह यानी शेर के रूप में है माना जाता है। हिरण्यकश्यप का वध करने के लिए श्री हरि ने यह अवतार धारण किया था। जोशीमठ के इस मंदिर में भगवान नरसिंह के साथ बद्रीनारायण, उद्धव और कुबेर भी स्थापित है। भगवान नरसिंह के इस मंदिर को नरसिम्हा बद्री या नरसिंह बद्री के नाम से भी जाना जाता है। सर्दियों में बद्रीनाथ मंदिर के मुख्य कपाट बंद हो जाने के बाद पुजारी किसी नरसिंह मंदिर में भगवान बद्री नारायण की पूजा जारी रखते हैं।
दोस्तों, कल रात जब सभी के सामने भगवान नरसिंह प्रकट हुए तो सब डर से गए थे, लेकिन थोड़ी देर बाद पता लगा कि नरसिंह भगवान भक्तों को दर्शन करने के लिए प्रकट हुए हैं। भगवान नरसिंह बहुत प्रसन्न थे क्योंकि प्रभु श्री राम पूरे 500 वर्षों के बाद उनकी प्राण प्रतिष्ठा हुई थी, जिसके चलते स्वयं नारायण अवतार भगवान नरसिंह को अयोध्या में प्रभु राम के दर्शन के लिए आना पड़ा। तो दोस्तों, ये हैं महिमा श्री राम की, जो स्वयं भगवान नरसिंह को भी इस धरती पर आना पड़ा, जिसके बाद भक्तों की आस्था प्रभु श्री राम के लिए और बढ़ गई। तो वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।